जय हिंद, नमस्कार साथियों। दोस्तों, article 370 पे 11 दिसंबर 2023 को एक सुप्रीम कोर्ट ने वर्डिक्ट दिया। अब इस वर्डिक्ट को पीएम मोदी ने किस तरीके से सराहा, चाइना ने किस तरीके से बोला और पाकिस्तान ने किस तरीके से बोला, आइए इस वीडियो के माध्यम से समझते हैं। इस वर्डिक्ट को जो मीडिया है, इंडिया ही नहीं बल्कि विदेशी मीडिया में भी बहुत सारे आर्टिकल्स छपे, जैसे बीबीसी हो गया, द हिंदू हो गया, ठीक है। तो इस तरीके के जो आर्टिकल छपे हैं उसके माध्यम से यही जान पड़ता है कि अब सुप्रीम कोर्ट ने भी ये तय कर दिया है कि जो 370 अनुच्छेद था, जो Jammu Kashmir को विशेष राज्य का दर्जा देता था, अब वो नहीं है। तो ये बात बिल्कुल सही अ, साबित किया है सुप्रीम कोर्ट ने। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि यह एक टेम्परेरी था, ये अनुच्छेद जो था वो Jammu Kashmir को टेम्परेरी स्थिति में मिला हुआ था, ठीक है। तो इस वीडियो के माध्यम से हम यही जानेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने 11 दिसंबर 2023 को क्या वर्डिक्ट दिए, क्या-क्या पॉइंट दिए भारत सरकार के लिए और भारत सरकार ने किस तरीके से इसको सराहा, ठीक है। तो बहुत सारे ट्विटर हैंडल्स पे भी अपने ट्वीट्स किए हैं, जैसे हमारे जो गृह मंत्री अमित शाह हैं, उन्होंने हैं ट्विटर हैंडल पे, जो कि अब एक्स बन चुका है, उस पर ट्वीट किया है। और पीएम मोदी साहब ने भी इस पर अपना जो है ट्विटर हैंडल पर अपना दिया है। देखो, इन्होंने कहा है कि जो 370 धारा का हटाया जाना था, वो जो अ, अभी सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया है वो एक ऐतिहासिक है। यानी सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ये एक टेम्परेरी था और ये बिल्कुल सही था, सरकार ने अपने संवैधानिक तरीके से इसको हटाया है। तो इस पर Narendra Modi जी ने अपना ट्वीट किया है। तो इसमें बोला है, constitutionally uphold the decision taken by the parliament of Indian on fifth August 2019। 2019 यानी 5 अगस्त 2019 को ये डिसीजन लिया गया था, ठीक है। तो यही सब चीज़ बोला है। अब इसके साथ में ही पैंतीस ए को भी समझते हैं। पैंतीस ए क्या था, बहुत से लोगों को ये भी नहीं पता है कि आखिरकार 370 क्या था और पैंतीस ए क्या था। पैंतीस ए के तहत कोई भी भारत का अन्य निवासी यानी कि Jammu Kashmir के निवासी को छोड़कर Jammu Kashmir के अंदर स्थायी निवास नहीं कर सकता था। यानी कि देखो, इसमें लिखा है कि permanent residence what denies right, ठीक है, यानी कि परमानेंट स्थायी निवास आप बना के वहां पर नहीं रह सकते, ठीक है। लेकिन अब क्या है, जब से यह हटा है पैंतीस ए, तब आप स्थायी निवास बनाकर रह सकते हो, ठीक है।
अब देखिए इस डिसीजन से बहुत सारे देशों को मिर्ची लगी, जो आस पड़ोसी थे उनको ही ज़्यादातर मिर्ची लगी, ठीक है। उसमें था एक तो था पाकिस्तान और दूसरा था चाइना। चाइना अपने एलएसी के माध्यम से भारत पर दबाव बना रहा था कि ये डिसीजन जो है वो भारत वापस ले और पाकिस्तान अपने जो टेररिस्ट हैं उनको Jammu Kashmir के माध्यम से भेज के लिए इस पे दबाव बना रहा था कि कहीं ना कहीं इसके जो वो डिसीजन है इसके वो इसमें खलल उत्पन्न करें और ये डिसीजन वापस कर ले। लेकिन ऐसा भारत ने किया नहीं। भारत अपने जो डिसीजन था उस पर बरकरार रहा, ठीक है। अब इस वर्डिक्ट यानी 11 दिसंबर 2023 के वर्डिक्ट के बाद में अब पाकिस्तानी जो नेता हैं उनको मिर्ची लगने लगी। उसमें एक नेता आती हैं हिना रब्बानी खैर। हिना रब्बानी खैर भी कुछ अच्छा नहीं बोलती हैं। वो बोलती है कि जो जो इंडिया का जो सुप्रीम कोर्ट है वो सही डिसीजन नहीं दिया उसने, यानी कि उसने जो घरेलू डिसीजन है वो सही नहीं दिया, ठीक। अब इस पर एक चाइना ने भी कुछ बोला, इसको तो मिर्ची लगी लगी गई। अब चाइना ने क्या बोला, देखिए चाइना एक बहुत, देखिए चाइना ने बोला कि कश्मीर मुद्दे पर बयान देते हुए कहा कि ये जो कश्मीर का मुद्दा है वो बातचीत करके सुलझाना चाहिए, यानी कि सुलझाने की बात कही बातचीत के जरिए, ठीक है। चाइना ने कहा कि भारत और पाकिस्तान को बातचीत के माध्यम से कश्मीर का मुद्दा सुलझाना चाहिए, ठीक है। जो कि ये जो मुद्दा था वो अतीत से चला आ रहा विवाद की स्थिति में है, ठीक है। ऐसा चाइना ने कहा, यानी कि चाइना ने ना तो गलत कहा ना ही उसने सही किया, बिल्कुल तटस्थ रहा चाइना, और जैसा कि किसी भी देश को ऐसा बोलना चाहिए, ठीक है। देखिए चाइना के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता माओ लिंग माओ निंग ने एक पाकिस्तानी पत्रकार के सवाल का जवाब देते हुए कहा कि जो कश्मीर का मुद्दा है वो चीन की स्थिति को स्पष्ट करता है, और उन्होंने पहले भी कहा था और अब भी कह रहे हैं कि भारत और पाकिस्तान के बीच में जो अतीत से चला आ रहा विवाद है उसे संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के प्रस्तावों और प्रासंगिक द्विपक्षीय समझौतों के अनुसार शांतिपूर्ण तरीके से हल किया जाना चाहिए, ठीक है। लेकिन भारत ने इसके जवाब देते हुए बोला है कि ये हमारा आंतरिक मामला है, ठीक है। अब देखिए अब रियल में सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो 370 था वो टेम्परेरी था, टेम्परेरी प्रोविजन था, ठीक है। तो इसको अब एब्रोगेशन कर, कर दिया गया, यानी कि हटा दिया गया है, ठीक। अब 370 के अंतर्गत Jammu Kashmir को एक विशेष राज्य का दर्जा मिल रहा था, किस किस क्षेत्र को छोड़ के, जो कि मैंने यहाँ पर मेंशन किए हैं।
यहाँ पर जो डिफेंस का मामला था, एक फॉरेन अफेयर्स का मामला था, यानी कि विदेश मंत्रालय का, ठीक है, एक वित्तीय वित्तीय समस्याओं का, यानी कि फाइनेंस और कम्युनिकेशन यानी संचार के माध्यम, ठीक है। तो ये जो चार क्षेत्र थे इनको छोड़कर सभी मामलों पर कोई भी डिसीजन अगर भारत सरकार लेती थी तो बिना Jammu-Kashmir सरकार की इजाज़त के उस पर लागू नहीं होते थे, ठीक है। तो ये एक विशेष राज्य का दर्जा था 370 धारा मिलने पर, ठीक है। अब जब हट गई 5 अगस्त 2019 को, तो ये दर्जा पूरी तरीके से खत्म हो गया। किसके अंडर चला गया? भारत सरकार के अंडर, ठीक है। अब फाइनली इस पर आगे जो कुछ याचिका दी गई थी, इस पर कुछ याचिका कम से कम 23 याचिका थी, तो उसमें उसको लीड भी जो कर रहे थे वो कपिल सिब्बल जी थे, ठीक है। कपिल सिब्बल जी लीड कर रहे थे उन याचिका में। उन्होंने कहा कि कुछ जो लड़ाइयाँ हैं वो हारने के लिए लड़ी जाती हैं, ठीक है, कुछ लड़ाइयाँ जो है वो हारने के लिए लड़ी जाती हैं, तो इन्होंने ऐसा बोला, ठीक है, क्योंकि इनको कुछ ना कुछ अंदेशा था कि ऐसा होने वाला है। अब फाइनली चलते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने 370 के संबंध में क्या कहा है, ठीक है। इसमें 5 जजों की बेंच थी। कितने जज थे? 5 जज, ठीक है, 5 जज थे। अब इन्होंने ये आदेश दिया कि इसमें जल्द से जल्द राज्य के रूप में बहाल किया जाना चाहिए, यानी कि उसने ये नहीं कहा है कि मतलब कि 370 धारा को दोबारा से दिया जाना चाहिए, नहीं, इसका मतलब ये है कि अभी यूनियन टेरिटरी है Jammu-Kashmir, ठीक है, तो उनको एक पूर्ण राज्य का दर्जा दिया जाना चाहिए, जैसा कि अदर राज्य है वैसे ही इसको भी एक राज्य का दर्जा दिया जाना चाहिए यूनियन टेरिटरी से हटाकर, ठीक है। और इसमें मुख्य न्यायाधीश जो डीवाई चंद्रचूड़ जी थे, उन्होंने फैसला पढ़ते हुए कहा कि जो Jammu-Kashmir राज्य की आंतरिक संप्रभुता अन्य राज्यों से अलग नहीं है, यानी कि जैसे अन्य राज्य है वैसे ही ये भी राज्य है। इसकी जो 370 धारा थी जो कि विशेष राज्य का दर्जा देती थी, वैसा नहीं होगा, ठीक है। कोर्ट ने यह भी कहा कि सरकार को सितंबर 2024 तक इस क्षेत्र में चुनाव करा देने चाहिए, ठीक। तो अब सीटें बैठ चुकी हैं, जो वहाँ के जो इलेक्शन के लिए विधानसभा की जो सीटें हैं वो निर्धारित कर दी गई हैं, ठीक है। तो अब कोर्ट ने भी साफ कर दिया है कि सरकार को चाहिए कि वह अगले सितंबर तक, यानी कि जो 2024 का सितंबर आने वाला है, उस तक चुनाव संपन्न करा लेने चाहिए। उसके बाद में एक अहम महत्वपूर्ण बात कही थी जो कि Jammu-Kashmir के लोगों के लिए भी उन्होंने बोला, ठीक है। न्यायमूर्ति एसके कौल ने सिफारिश की कि पिछले कुछ दशकों में राज्य और गैर राज्य अभिनेताओं द्वारा मानवाधिकारों को उल्लंघन की जांच के लिए कश्मीर में एक निष्पक्ष सत्य और सुलह आयोग स्थापित किया जाना चाहिए। चाहे वो किसी भी व्यक्ति के द्वारा Jammu Kashmir के व्यक्तियों को सताया गया हो या फिर किसी भी तरीके का दबाव बनाया गया हो या फिर किसी भी तरीके से सताया गया हो, तो ऐसे मामलों की जांच के लिए एक निष्पक्ष सत्य और सुलह आयोग बनाना चाहिए, जिससे कि उनके जो मानवाधिकार हैं उनका उल्लंघन ना हो। ठीक है, तो फाइनली सुप्रीम कोर्ट का जो वर्डिक्ट था वो यही था, तीन चार पॉइंटों में मैंने आपको समझाया। और इस पर Pakistan ne kya kaha वो भी आपको बता दिया, चाइना ने क्या कहा वो भी बता दिया। हालांकि इससे कुछ ना चाइना के कहने से कुछ होने वाला, ना, अ, पाकिस्तान के कुछ, अ, हो-, करने से कुछ नहीं होने वाला। और जो टेररिस्ट भेजे जा रहे हैं वो धीरे-धीरे करके सब जितने भेजेगा उतने मारे जाएंगे, बाकी इंडिया का कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।